पटना कॉलेज के चारों हॉस्टल सील, बमबारी मामला, आज से बिजली पानी का कनेक्शन भी बंद। गोली चलाते छात्र की तस्वीर हुई वायरल। पटना कॉलेज के चारों हॉस्टल गुरुवार को सील कर दिए गए हैं। विश्वविद्यालय के अधिकारी, पटना कॉलेज के प्राचार्य प्रोफेसर तरुण कुमार और मजिस्ट्रेट की देखरेख में मिंटो, जैक्सन, इकबाल और नदवी चारों छात्रावास को सील कर दिया गया है। पटना यूनिवर्सिटी प्रशासन ने हॉस्टल खाली करने के लिए 48 घंटे का समय दिया था, जो 7 दिसंबर शाम पाँच बजे पूरा हो गया। इसके बाद चारों हॉस्टल को अनिश्चितकालीन के लिए बंद कर दिया गया है। छात्रावास खाली कराने के बाद पानी बिजली कनेक्शन शुक्रवार से बंद कर दिया जाएगा, ताकि हॉस्टल में अवैध तरीके से कोई नहीं रहे। वहीं परिसर में सोमवार को बमपानी गोल बमबाजी, गोलाबारी, मारपीट आदि को अंजाम देने के आरोप में नामजद 36 छात्रों को विश्वविद्यालय प्रशासन ने निलंबित कर दिया है। डॉक्टर रजनीश कुमार ने बताया कि जिन जिन छात्रों पर प्राथमिकी दर्ज हुई है उन्हें तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। निलंबित छात्र कक्षा और परीक्षा में शामिल नहीं हो सकते हैं। पटना लॉ कॉलेज के पूर्व प्राचार्य प्रोफेसर मोहम्मद शरीफ के नेतृत्व में गठित जांच समिति की रिपोर्ट के आधार पर निलंबित और भविष्य में चिन्हित छात्रों पर कार्रवाई की जाएगी। इस जांच कमेटी में पटना कॉलेज के प्राचार्य, सभी अधीक्षक और वार्डन को रखा गया है। एक सप्ताह में कमेटी को रिपोर्ट देने के लिए कहा गया है। राजभवन की सख्ती के बाद विश्वविद्यालय प्रशासन सीसीटीवी सीसीटीवी फुटेज और मोबाइल से बनाए गए वीडियो से मारपीट करने वाले छात्रों को चिन्हित कर रहा है। पुलिस हॉस्टल के मुख्य द्वार पर लगाएगी सीसीटीवी। मिंटो के छात्रों पर एक और केस दर्ज। एक और केस पटना कॉलेज के छात्र व जहानाबाद निवासी मयंक कुमार के बयान के आधार पर पीरभौरा थाने में दर्ज किया गया है। मयंक ने अपने बयान में पुलिस को जानकारी दी कि मिंटू व इकबाल छात्रावास के छात्रों के वीडियो बनाने का आरोप लगाकर उस पर तलवार, लाठी, डंडे से हमला कर दिया। छात्र फिलहाल पीएमसीएच में इलाजरत है।